यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तन, मन, धन, संकल्प, वाणी और कर्म की पवित्रता ईश्वरीय विश्वविद्यालय का एक बहुत ही अहम नियम है। परंतु अक्सर देखा जाता है कि दुनिया के माहौल में वृत्ति और दृष्टि अक्सर प्रभावित हो जाती है। देह अभिमान के इस सूक्ष्म विघ्न को कैसे हम दूर करें, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
omshanti.
भाई साहब, हम पिछले एपिसोड में बात कर रहे थे 11 जुलाई 74 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक था मुरली में दी गई डायरेक्शन से ही सर्व कमियों से छुटकारा। भाई साहब, महावाक्यों में यदि हम आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि दूसरी बात है वृत्ति और दृष्टि के चंचल होने की। प्रेजेंट समय भी मेजॉरिटी की रिजल्ट में देखें तो 50% अभी भी हैं जिनकी यह कंप्लेंट है, संकल्प में, स्वप्न में और कर्म में वृत्ति और दृष्टि चंचल होती है। वृत्ति और दृष्टि चंचल क्यों होती है? हिलने की मार्जिन है तब तो हिलती है, अगर वह फुल अर्थात संपन्न हो तो हिलेगी। तो दृष्टि और वृत्ति चंचल होने का कारण यह है।
वास्तव में दो कंप्लेन जो हम सब परमात्मा के आगे करते हैं, पहली कंप्लेन व्यर्थ संकल्पों की है। उसकी छुटकारा पाने के लिए महावाक्यों का अच्छा चिंतन चाहिए। परमात्मा के महावाक्यों का चिंतन जब हम करते हैं तो हम व्यर्थ संकल्पों से फ्री होते हैं। लेकिन दूसरी कंप्लेन है जो हम बार बार देह अभिमान में आते और देह को देख करके अपनी दृष्टि और वृत्ति को चंचल माना विकारी बना लेते हैं। तो परमात्मा हम सबको संपूर्ण पावन बनाना चाहते हैं और दृष्टि वृत्ति की चंचलता की कंप्लेन बहुतों की रहती है, क्योंकि बहुत समय से देह अभिमान में आत्मा रही है। किसी की भी देह के ऊपर आकर्षित होना उसका स्वाभाविक लक्षण हो गया। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कोई भी चीज़ हिलती है, अगर चंचलता होती है तो उसका कारण है आप फुल नहीं हैं, माना वो सब प्राप्तियाँ, वो सब अनुभूतियाँ परमात्मा से फुल नहीं की हैं।
इसलिए कहते हैं ना, मटका अगर पानी से फुल भरा हुआ है तो हलचल नहीं होती, हिलता नहीं है। अगर जरा भी खाली होता है तो उसमें बहुत ज़्यादा हलचल होती है। तो हम सबको भी परमात्मा कहते हैं कि हलचल का कारण है कि आपने सर्व संबंधों का सुख, सर्व संबंधों की रचना एक परमात्मा से नहीं ली है। अगर दृष्टिवृत्ति की चंचलता को समाप्त करना है तो सर्व संबंधों से एक परमात्मा को याद करो और वो संबंधों का रस उस एक से लो, तब ये चंचलता समाप्त होगी। अपने आप को फुल करो।
तो सब दृष्टि और वृत्ति की चंचलता को थोड़ा सा और गहराई से स्पष्ट करें।
दृष्टि स्थूल रूप में जब हम किसी को इन आँखों से देखते हैं, वृत्ति सूक्ष्म है, अंदर ही अंदर जो संकल्प बार बार किसी देहधारी के पर चलते हैं, इसके रूप पर ध्यान जाता है, उसके चाल चलन पर ध्यान जाता है, उसके वस्त्रों पर ध्यान जाता है, उसके शरीर की बनावट पर ध्यान जाता है और उसके संकल्प बार बार जो रिवाइज होते रहते हैं अंदर अंदर, ये ऐसी है वो ऐसा है, तो वो वृत्ति के अंदर चला जाता है। दृष्टि से हमने किसी चीज़ को देखा और उस पर संकल्प चलाना शुरू किया तो संकल्प जो बार बार चलता है वो वृत्ति बन जाती है।
जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं जो दृष्टि और वृत्ति दोनों चंचल, अगर वृत्ति में भी ना आया तो दृष्टि में एक सेकंड के लिए आया तो समाप्त हो जाएगा, लेकिन वो दृष्टि देखने के बाद, दृष्टि द्वारा देखने के बाद जब अंदर अंदर उसके प्रति हमारे विचार चलने लगते हैं, उसका दृश्य हम सामने लाते हैं, तो वो वृत्ति बन जाती है। और वृत्ति बनने के बाद ही स्वप्न आते हैं और उसी तरह के फिर संकल्प और चलने लगते हैं।
हम्म।
इसलिए एक सर्किल है, संस्कार बन जाते हैं उसका, संस्कार के बाद संकल्प चलने लगते, संकल्प चलते चलते फिर वृत्ति बन जाती। तो कड़े संस्कार होते गए हैं। तिरसठ जन्मों से जब आत्मा अपने स्वधर्म को भूली, बॉडी कॉन्शियस में आई, तो देह अभिमान को देखने की एक नेचुरल आदत बन गई। देह को देखना, देह के बारे में ही चिंतन करना, उसके स्वभाव के ऊपर आकर्षित होना, तो ये जो आकर्षण बढ़ते गए देह को देखने की, तो वो वृत्तियों में चली गई। इसलिए दृष्टि और वृत्ति की चंचलता माना कोई भी दैहिक संबंध से विकारों की उत्पत्ति होना।
बिल्कुल भाई साहब, आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि जो बाप ने स्मृति सुनाई उसके बजाय विस्मृति की मार्जिन है, तब हिलती है वह चंचल होती है। अगर सदा स्मृति स्वरूप हो, स्मृति संपन्न हो, तो वृत्ति और दृष्टि को चंचल होने की मार्जिन मिल नहीं सकती।
स्मृति परमात्मा ने हम सबको यही दिलाई कि तुम आत्मा आपस में भाई भाई हो।
ये शरीर रूपी चोला तुमने जो धारण किया है नर अथवा नारी का, ये तुम्हें पाठ बजाने के लिए मिला है। इस स्मृति में रहो कि हम आत्मा हैं और ये आत्मा है, भाई भाई का एक नेचुरल भान रहे। अगर ये स्मृति भूल जाती है, देह अभिमान में आने के कारण, विस्मृति होने के कारण ही दृष्टि और वृत्ति में चंचलता आती है।
बिल्कुल। वैसे अब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि इसके लिए बहुत छोटा सा स्लोगन भूल जाते हो। लौकिक में भी कहते हैं, बुरा न देखो, बुरा न सोचो और बुरा न सुनो। अगर इस स्लोगन को भी सदा स्मृति में रखो व प्रैक्टिकल में लाओ कि देह को देखना अर्थात बुरा देखना है, देहधारी प्रति सोचना व संकल्प करना यह बुरा है। देहधारी को देहधारी समझ उससे बोलना यह बुरा है। इसलिए अगर यह साधारण स्लोगन भी प्रैक्टिकल में लाओ तो दृष्टि और वृत्ति चंचल नहीं होगी।
कोई व्यक्ति इस बात को आज तक बुराई नहीं समझता है। वैसे स्लोगन बहुत अच्छा बना हुआ है, hear no evil, see no evil, talk no evil. परमात्मा ने इसके आगे जोड़ दिया थिंक नो इविल, सोचना भी बुरा नहीं। लेकिन कौन सी बात बुरा है? लोग समझते हैं किसी की कमी कमजोरी इधर उधर की बातें करना बुराई है, किसी की ग्लानि करना बुराई है, लेकिन परमात्मा उसकी गहराई समझा रहे हैं कि बुराई क्या है। किसी को दैहिक भान में आकर के देह को देखना, देह के बारे में सोचना, उसके बारे में वर्णन करना, उसका चिंतन करना, यही बुरा है। आत्मा है, अविनाशी शक्ति है, परमात्मा की संतान है, ये अच्छा ही है, उसके गुणों पर हमारा ध्यान जाता है। लेकिन जब देह के राम रूप पर, उसके गुण कर्तव्यों पर देह भान में आकर के हम देखते हैं, परमात्मा कहता है ये बुराई है, और इस बुराई को इसी तरह से समाप्त कर सकते हो कि मुझे बुरा नहीं देखना है, मुझे बुरा नहीं सोचना है। देह मान में आना, ये जितने विकारों की आज उत्पत्ति हो रही है, जो अति में सब कुछ जा रहा है, उसका मूल कारण है बॉडी कॉन्शियस। इंसान जो है अपने आप को भूला हुआ है, कर्मेंद्रियों के गुलाम बन गया, अधीन हो गया देह समझने के कारण। और परमात्मा ने पहला पाठ ये पढ़ाया कि आप देह नहीं हो, आप एक आत्मा हो। जब आत्मा निश्चय करके हम इन कर्मेंद्रियों का आधार लेते हैं तो हम इनसे डिटैच हो सकते हैं, आकर्षण से मुक्त हो सकते हैं। जब तक आत्मिक स्थिति का हमने अच्छा अभ्यास नहीं किया है, तब तक कर्मेंद्रियों की चंचलता समाप्त नहीं होगी।
बिल्कुल। वैसे अब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि जिस समय वृत्ति और दृष्टि चंचल होती है तो उस समय स्वयं को ये समझना चाहिए कि क्या मैंने सर्व संबंधों की सर्व रसनाएं बाप द्वारा प्राप्त नहीं की हैं।
कोई रस रह गया है क्या कि जिस कारण दृष्टि और वृत्ति चंचल होती है? जिस संबंध से भी वृत्ति और दृष्टि चंचल होती है, उसी संबंध की रसना यदि बाप से लेने का अनुभव करो तो क्या दूसरी तरफ दृष्टि जाएगी?
आवश्यक है कि हम सब परमात्मा को सर्व संबंधों से पहचानें और याद करें, उसका रस लें। वो रस जो अतीन्द्रिय सुख है, जो परमात्मा के याद से हमें प्राप्त होता है। किसी भी संबंध से हम परमात्मा को जब प्यार से याद करते हैं तो वो रस जब प्राप्त हो जाता है, उसका जब हम अनुभव कर लेते हैं, किसी आत्मा ने योग में परमानंद का अनुभव किया, अतीन्द्रिय सुख का अनुभव किया, तो जो इंद्रिय सुख आत्मा को खींच रहा है, अल्पकाल का है, है थोड़े समय का सुख और सदा काल का दुख। तो परमात्मा कहते अगर उसकी आकर्षण हो रही है, दैहिक सुख की आकर्षण हो रही है, तो इसका कारण है तुमने अतीन्द्रिय सुख परमात्मा से संबंध जोड़ करके प्राप्त नहीं किया।
हम्म।
तो जिस संबंध में कोई नर नारी के संबंध से, नारी नर के संबंध से कभी भी अगर आकर्षित हो रही है, कोई रूप रंग पर आकर्षित हो रहा है, तो उसका कारण है हमने वो संबंध परमात्मा से जोड़ा नहीं है। जब उसी संबंध से हम परमात्मा को प्यार करते हैं, याद करते हैं, तो ये क्षणिक सुख वाले रस संबंध सब भूल जाते हैं, उन पर आकर्षित नहीं होते।
बिल्कुल, तो सब परमात्मा कहते हैं कि ऐसे समय में बाप को धर्मराज के रूप में सामने लाना चाहिए और स्वयं को एक रौरव नरकवासी व विष्ठा का कीड़ा समझना चाहिए और सामने देखो कि कहाँ मास्टर सर्वशक्तिमान और कहाँ मैं इस समय क्या बन गया हूँ। रौरव नरकवासी विष्ठा का कीड़ा, ऐसे स्वयं का रूप सामने लाओ और तुलना करो कि कल क्या था और अब क्या हूँ, तख्त नशीन से क्या बन गया हूँ, ताज तख्त को छोड़ क्या ले रहा हूँ, गंदगी। तो उस समय क्या बन गए, गंदगी को देखने वाला व धारण करने वाला कौन हुआ।
जब तक आंतरिक वैराग्य नहीं आएगा देह से, इस देहिक रस से, तब तक आत्मा पावन नहीं बन सकती। इसलिए परमात्मा हम सबको वैराग्य दिलाने के लिए स्मृति दिला रहे हैं कि अगर ये भूलें बार बार होती हैं तो धर्मराज का रूप सामने लाओ, क्योंकि सजाएं जब तक आत्मा पावन नहीं बनी तब तक वो सजाओं से मुक्त नहीं हो सकती।
पावन बनाने के लिए परमात्मा हम सबको कड़े शब्दों में सावधानी दे रहे हैं कि अपने सामने जब भी दृष्टि वृत्ति चंचल हो तो अपने स्वरूप को स्मृति में लाओ। परमात्मा ने मुझे टाइटल क्या दिया, आप संपूर्ण पावन आत्माएं मास्टर सर्वशक्तिमान हो, नॉलेजफुल हो, नॉलेजफुल सर्वशक्तिमान सर्वसमर्थ आत्मा अभी आज दैहिक आकर्षण में आकर के अपने विचारों को गंदा कर रही है, अपने सपनों को खराब कर रही है, उसमें उलझी हुई है, विकारी संकल्पों के अंदर कितनी तूफान आते हैं तो कितना परेशान हो जाती है। तो आवश्यकता ये है कि हम अपने संपूर्ण स्वरूप को, जो परमात्मा से डायरेक्ट हमें प्राप्तियां हुई हैं, समान स्मृति में दिलाए गए हैं, उनका हम ध्यान करें, उस स्मृति को इमर्ज करें और इस दृश्य को लाएं कि अगर हम इस दैहिक दृष्टि में देहभान में आते हैं तो जैसे कोई रौरव नरक का कीड़ा, गंदगी को देखने वाला, गंदगी को उठाने वाला, गंदगी को खाने वाला। तो परमात्मा कहता है कि तुम बच्चों को तो परमात्मा अपने सिर का ताज बना रहे हैं, विश्व का मालिक बना रहे हैं, परम पूज्य बना रहे हैं। तुम आत्माएं इस बात को उसी भाव से देखो कि मुझे इन कभी भी विकारी भावनाओं में नहीं आना, कभी विकारी संकल्प नहीं रचने, तब उससे मुक्त हो सकते हैं। इसके लिए बहुत कड़ी नज़र चाहिए। जब तक हमारी अपने आप पर कड़ी नज़र नहीं है तब तक इस बुराई से हम छूट नहीं सकते, क्योंकि देह को देखने के बहुत कड़े संस्कार बने हुए आत्मा के।
जी।
बार बार ध्यान चला जाता देह के ऊपर, और जब हम गहराई से बेहद की वैराग्य वृत्ति से देह को एक विनाशी रूप में देखेंगे, क्षणिक रूप में देखेंगे और इसको गंदगी के रूप में देखेंगे, तब हम इससे मुक्त हो सकते हैं।
बिल्कुल। वैसा परमात्मा कहते हैं कि अपना एक फ़ोटो निकाल रखो, जैसे कोई गंदगी उठाने वाला हो और टोकरे पर टोकरा गंद का उठाया हो, ऐसा चित्र निकाल बुद्धि में रखो। जिस समय वृत्ति और दृष्टि चंचल होती है उस समय वह फोटो देखो। जैसे बाप दादा ने भविष्य प्रारब्ध की फोटो निकलवाई, क्योंकि चित्र को देख चरित्र स्मरण आएगा। ऐसा चित्र जब सामने आएगा तो क्या शर्म व लज्जा नहीं आएगी? एक तरफ मास्टर सर्वशक्तिमान का चित्र और दूसरी तरफ वह चित्र रखो तो अपने आप ही मालूम पड़ जाएगा कि हम क्या बन गए। मास्टर सर्वशक्तिमान के आगे अभी तक भी वृत्ति और दृष्टि का चंचल होना शोभता नहीं है।
क्योंकि शुरू में बाबा ने सभी बच्चों के तीन स्वरूपों के चित्र बनवाए, एक साकार स्वरूप।
एक उनका फरिश्ता स्वरूप और एक निराकार देव, देव स्वरूप, देवताओं का स्वरूप। हर एक के चित्र ऐसे निकाले गए योग में बिठा करके। तो ये स्वरूप जब अपने आप को देखते हैं तो नशा रहता है और जैसा लक्ष्य वैसे लक्षण आते हैं, जैसे चित्र होते हैं वैसा चरित्र बनता है। तो परमात्मा ने हम सबको पहले पहले पुरुषार्थ के लिए शुरू शुरू में एक विधि बनाई कि अपने भविष्य का ताज तख्तधारी चित्र, सजा सजाया चित्र निकाल करके अपने सामने रखो कि मैं ये आत्मा बनने वाली हूँ, मैं ऐसी थी और ऐसा ही मुझे देवपद प्राप्त करना है। अब परमात्मा कहते हैं जब दृष्टि वृत्ति चंचल होती है, विकारी ख्यालात आते हैं, जब देह मान में आत्मा आती है तो ये चित्र भी सामने लाओ, देखो आज मैं क्या बनने वाला हूँ और मैं क्या सोच रहा हूँ, कैसे संकल्प मेरे चल रहे हैं, क्या मैं फिर ऐसा बन पाऊँगा। तो जब ये दोनों चित्र सामने होंगे, एक गिरा हुआ चित्र जिसको टोकरे पर टोकरा बाबा कह रहे हैं कि जब हमारे विकारी संकल्प चलते रहते हैं तो जैसे गंध को देखने की आदत बन जाती है, गंदे विचार अंदर अंदर चलते रहते हैं, आत्मा को परेशान कर देते हैं। जब चित्र स्मृति में आएगा तो चरित्र पर ध्यान जाएगा, ये हमारा चरित्र नहीं है, ऐसे चित्र हमारे नहीं होने चाहिए, मैं तो ये देवता बनने वाला हूँ। तो कंट्रास्ट आते ही वो संकल्पों को हम मोड़ सकते हैं, क्योंकि उस समय मोड़ना पड़ता है, उसमें हमारा समय अधिक न जाए। मान लो कोई संकल्प आ भी गया तो उसी समय उस संकल्प को गलत समझ करके, नेगेटिव समझ करके चेंज करना है, मोड़ देना है, उसमें उलझना नहीं है।
जी।
कई बार ये सब संकल्प आते हैं बॉडी कॉन्शियस के तो बहुत समय नष्ट होता है, कईयों की तो नींद फिट जाती है, बहुत परेशान हो जाते हैं और समझते हैं ये क्या हमने संकल्प किया है, हम तो ऐसे बन ही नहीं पाएंगे। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं ऐसे समय पर ये दो दृश्य इमर्ज करो कि भगवान मुझे देवता बनाने के लिए आया है और मेरा ये स्वरूप है भविष्य का, और वर्तमान समय में क्या सोच रहा हूँ, किन संकल्पों में अपनी बुद्धि को खराब कर रहा हूँ, चेंज हो जाए।
बिल्कुल। बिल्कुल, और आजकल तो बहुत ज़्यादा ही है क्योंकि हर एक के हाथ में मोबाइल है, तो रात को यूट्यूब या और भी अलग-अलग तरह के।
आजकल की माया तो बहुत भयंकर है, उस समय तो इस नाम ही निशान नहीं था, लेकिन आजकल कई लोग तो रात को जाग करके भी ये सब चित्र गंदे देखते रहते हैं और फिर कहते हैं मेरी वृत्ति दृष्टि शुद्ध नहीं होती, योग नहीं लगता, मैं क्या करूं, बहुत परेशान हो जाते हैं लोग।
जी, जी, जी। जी।
लेकिन अगर कुछ परहेज करें, मैंने देखा है बहुत सारे कुमार कुमारियाँ एक संकल्प ले लेते हैं, मुझे नहीं देखना है, कई तो यूज नहीं करते हैं, ऐसा फ़ोन भी नहीं रखते हैं कि मुझे जब इन साधनों से संकल्प हमारे दूषित हो रहे हैं, विकारी हो रहे हैं और मेरा लक्ष्य इतना ऊंचा है तो मैं इन चीज़ों को क्यों देखूं।
हम्म।
तो संकल्प की दृढ़ता अगर है, अंदर से कोई ने पक्का संकल्प किया है कि मुझे संपूर्ण पावन बनना है, तो माया के इस युद्ध से वो बच सकता है अगर उसका त्याग कर दे तो, और त्याग कर देगा तो छूट जाएगा।
बिल्कुल भाई साहब। भाई साहब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि मस्तक में मणि के बजाय।
सांप को क्यों देखते हो जिससे विष की प्राप्ति हो जाती है? पहली गलती तो यह करते हो कि जो मस्तक के बजाय शरीर को देखते हो। कहीं कंप्लेंट करते हैं कि वातावरण और संग ऐसा है, साथी ऐसे हैं, दफ्तर में बिजनेस में काम करना पड़ता है, संपर्क में आना पड़ता है, संपर्क में आते, बातचीत करते, मस्तक के सिवाय और कहीं देखते ही क्यों हो?
कई प्रकार से लोग जिस वातावरण में हम रहते हैं, जाते हैं, कंपनी में काम करते हैं, तो कई ऐसे होते हैं जिनकी ड्रेस अधूरी होती है, पूरी ड्रेस भी पहन के नहीं आते हैं, तो न चाहते भी ध्यान चला जाता है। परमात्मा ने हम सबको ये प्रैक्टिस कराई कि जब किसी से बात करते हो तो भ्रकुटी के बीच में मणि को देखो, आत्मा मणि है, चमक रही है और शरीर एक सांप जैसा है। इस पर अगर हमारा ध्यान जाएगा तो विकारी संकल्प डस लेंगे। जैसे सांप डस लेता है, ऐसे शरीर को संज्ञा दी है सांप की और आत्मा को संज्ञा दी गई है मणि की। तो आत्मिक स्थिति का अभ्यास जब पक्का हो जाएगा, जब हम मणि को देखने का अभ्यास करेंगे तो हमारी दृष्टि वृत्ति जो विकारी चलती है, संकल्प चलते हैं, तो उससे हम मुक्त हो सकते हैं।
हम्म।
नहीं तो किसी को भी देख करके उन संकल्पों पर कंट्रोल नहीं हो सकता। इसलिए परमात्मा कहता है सांप को देखो ही नहीं। अब इसके लिए बहुत गहरा अटेंशन, बहुत अच्छा अभ्यास चाहिए कि मेरा हमेशा ध्यान इस भ्रकुटी में मणि पड़ जाए, शरीर को मुझे नहीं देखना है।
तो सब परमात्मा कहते हैं कि दूसरी बात, वातावरण के वशीभूत होने वाले अपने आप से पूछें कि हमने बाप के साथ-साथ किस बात का ठेका उठाया है। ठेकेदार होना आप सब लोग, नर्क को बदलकर स्वर्ग बनाना, प्रकृति के तमोगुण को सतोगुण में परिवर्तन करना, यह ठेका उठाया है ना। प्रकृति को बदलने वाले स्वयं ही बदल जाते हैं। ठेका उठाया है पांच तत्वों को बदलने का और वशीभूत फिर वातावरण के हो जाते हो।
परमात्मा हम सबको जवाबदारी की स्मृति दिला रहे हैं कि विश्व परिवर्तन की जवाबदारी, पांच तत्वों को बदलने की जवाबदारी, नर्क को स्वर्ग बनाने की जवाबदारी, ये जैसे ठेका परमात्मा ने इस कर्तव्य के लिए अपने को जवाबदार बनाया।
जी।
बच्चों को हम कंप्लेन करें कि ये वातावरण ऐसा था, व्यक्ति ऐसे थे, संग ऐसा था, इसलिए मेरी वृत्ति खराब हो गई। तो परमात्मा स्मृति दिला रहे हैं, जब इतना बड़ा ठेका, इतनी बड़ी जवाबदारी कि मुझे प्रकृति के तमोगुण को समाप्त करना है, उसको भी पावन बनाना है, तो प्रकृति को पावन बनाने वाले इतनी बड़ी जवाबदार आत्माएं कैसे कह सकती हैं कि वातावरण के कारण मेरी दृष्टि वृत्ति चंचल हो गई।
जैसे मिसाल भी परमात्मा ने दिया है कि अगरबत्ती अगर एक स्थान पर जलाई जाती है तो कितनी भी चारों तरफ से गंदगी हो, वो वातावरण को चेंज कर देती है, बदबू को समाप्त कर देती है। ऐसे ही अगर योगी आत्मा किसी स्थान पर जाएं और जाएं वहाँ पर, तो बोलने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अपनी मनसा से, अपनी बहुत पवित्र भावनाओं से उस वातावरण को चेंज कर सकती हैं। लेकिन ये जवाबदारी अपने आप को महसूस करनी पड़ेगी, ये कर्तव्य परमात्मा ने मुझे दिया है। तो जितना हम किसी भी कार्य कार्य क्षेत्र पर जाते हैं, वातावरण खराब है, लेकिन हम अगर अभ्यास करते हैं कि ये सब आत्माएं हैं, मैं भी एक आत्मा हूँ, ये शुद्ध आत्माएं हैं, ये पार्ट बजा रही हैं और मैं भी आत्मा इनको पावन बनाने के लिए निमित्त हूँ, तो ऐसी स्मृति से हम उस वायुमंडल को, उस वातावरण को चेंज कर सकते हैं।
बिल्कुल। तो सब अव्यक्त मुरली में आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि मुख्य ये दो कंप्लेंट्स हैं। एक दो पार्टी से मिलते हो तो यह कंप्लेंट ही विशेष होती है, इसलिए ड्रामा अनुसार बार-बार यही बातें करना और बार-बार बाप द्वारा यही शिक्षा मिलना, इसका भी हिसाब किताब बनता है। इसलिए ड्रामा अनुसार अब तक भी स्पेशल सर्विस लेना, यह भी पार्ट समाप्त हो रहा है, इसमें भी रहस्य है।
क्योंकि बार बार जब भी बाबा से सन्मुख मिलने आते हैं तो अपनी कंप्लेन लिख करके देते हैं कि अभी तक मेरी दृष्टि वृत्ति चंचल होती है, मुझे विकारी स्वप्न आते हैं, ऐसा होता है, और हर बार शिक्षा मिलती है। तो अगर हम बाबा की शिक्षाएं, बाबा की मेहनत बार बार ले रहे हैं और परिवर्तन अपने आप को नहीं कर रहे हैं, तो आपस में ये भी हिसाब किताब बन रहा है। भगवान की इतनी शिक्षाओं को सुनने के बाद, उनकी इतनी पालना लेने के बाद भी अगर हम अपने आप को चेंज नहीं कर पाए तो इसका हिसाब किताब बनेगा। इसलिए परमात्मा हमें स्मृति दिलाते हैं कि ये हिसाब किताब जो बना रहे हो, बार बार कहने के बाद भी कहना नहीं समझ रहे हो, मान रहे हो, इस ये पार्ट भी पूरा हो जाएगा।
हम्म। जी।
और धीरे धीरे पार्ट परिवर्तन हो गया। अभी सुनने की मार्जिन ही नहीं रही, कोई सुनने वाला भी नहीं रहा।
बिल्कुल।
वो समय था जो बाबा सुनते थे, रिस्पॉन्ड करते थे, शिक्षाएं देते थे। लेकिन अगर अभी वो समय आ गया है, अगर हम अपने आप को खुद परिवर्तन नहीं कर पाएंगे, मेहनत नहीं करेंगे, तो धर्मराज की सजाओं के सिवाय और कोई भी विधि नहीं है।
और इसीलिए भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि अब स्वयं को पावरफुल बनाओ, नॉलेजफुल बनाओ, अनेक प्रकार की क्यू से स्वयं को मुक्त करो। युक्ति जो मिलती है उसको काम में नहीं लगाते हो, इसलिए मुक्त नहीं हो पाते। भाई साहब आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि कैसे हम अपनी दृष्टि और वृत्ति को चंचल होने से बचाएं। भाई साहब इस स्पष्टीकरण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि बुरा ना देखो, बुरा ना सोचो और बुरा ना सुनो, यदि ये स्लोगन हम बुद्धि में रखेंगे तो हमारी दृष्टि और वृत्ति कभी भी चंचल नहीं होगी। सदा स्मृति रखें कि हमें अपने सर्व संबंधों की सर्व रसनाएं केवल एक परमात्मा से ही प्राप्त करनी है। यदि हम अपनी दृष्टि और वृत्ति को पवित्र रखना चाहते हैं तो हमें मस्तक के बीच चमकती हुई मणि को देखना है, इस देह रूपी सांप को नहीं। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। omshanti.
मुख्य सार, कम्पलेन्ट्स करने वालों को रिस्पॉन्स। योग नहीं लगता, व्यर्थ संकल्प बहुत आते हैं। कारण, मुरली को ध्यान से सुनकर और धारण नहीं करते हैं। वृत्ति और दृष्टि चंचल होती है। कारण, बाप से सर्व सम्बन्धों के स्नेह का अनुभव नहीं करते हैं। व्यवहार के साथ परमार्थ का प्रोग्राम भी सेट करो। बुरा ना देखो, बुरा ना सोचो और बुरा ना सुनो।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।